हाँ जी, तो हम करने जा रहे हैं भाई एग्जांपल नंबर फोर्थ है भाई पॉलिनोमियल रिंग टॉपिक की, और ये इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई, पेपर सेटर तो दीवाने हैं, इसके दीवाने हैं। पंजाब यूनिवर्सिटी में पता नहीं कितनी ही बार आ चुकी है, पंजाब यूनिवर्सिटी के प्रीवियस एग्जाम्स में। तो भाई इसमें क्या है, नंबर वन यहां पर क्या है, R X is a polynomial ring, ठीक है। तो अगर ये पॉलिनोमियल रिंग्स है तो इसमें पॉलिनोमियल्स होंगी, ठीक है। So therefore a naught plus a one x plus a two x square, इस टाइप के एलिमेंट इसको क्या करेंगे, बिलोंग करेंगे। वेयर ये जो कोफिशिएंट्स हैं ये कहां से आ रहे हैं भाई, a I belongs to R. भाई ये जो ए आईज हैं ये कहां से आएंगे, कहां से आएंगे, कहां से आएंगे, कहां से आएंगे, ये भैया जी आर को बिलोंग करेंगे, आर को, ठीक है। आर की जगह पर जेड दे सकते हैं, आर की जगह पर यू दे सकते हैं, ये सब दे सकते हैं, ओके। तो अब आपने, अब आपने क्या शो करना है, isomorphic, isomorphic भाई जब जब isomorphic की बात आएगी हमें एक फंक्शन डिफाइन करना पड़ेगा, हमें एक फंक्शन डिफाइन करना पड़ेगा, और वो फंक्शन, वो फंक्शन ही आपका आगे जाकर, ठीक है, isomorphic प्रूफ करने में हेल्प करेगा, हेल्प करेगा ठीक है। तो पॉलिनोमियल रिंग में क्या होगी, पॉलिनोमियल होगी, ठीक है। वेयर कोफिशिएंट कहां से आने चाहिए भाई, आर से आने चाहिए। हम एक फंक्शन डिफाइन करने जा रहे हैं, define function R X to R, ठीक है। कैसे डिफाइन करेंगे भाई, अब इसमें क्या है, इसमें पॉलिनोमियल्स है, हैं भाई, ये पॉलिनोमियल्स आ गए। और इस तरफ क्या है, इस तरफ क्या है, इस तरफ पॉलिनोमियल्स थोड़ी है, इस तरफ तो कांस्टेंट वैल्यू है, इस तरफ दूसरी तरफ तो भाई कांस्टेंट वैल्यू है। तो हम क्या करेंगे, इसको मैप कर देंगे कांस्टेंट टर्म पर, कांस्टेंट टर्म पर। कांस्टेंट टर्म क्या है भाई इसकी, ए नोट, कांस्टेंट टर्म पर मैप कर दो भाई, भाई कांस्टेंट टर्म पर मैप कर दो, ठीक है, कर दिया अभी। चलो आगे चलते हैं, चलो मैप तो कर दिया। अब इसको स्टेप टू, इसको क्या शो करना है भाई, फाई क्या है भाई, रिंग होमोमोर्फिज्म है, ठीक है। रिंग होमोमोर्फिज्म के लिए हमें क्या प्रूव करना पड़ेगा, फॉर दिस, ठीक है, for this we have to prove, For this we have to prove that number one, phi a plus b is equal to, है ना, phi sorry f x plus g x किसके इक्वल आएगा भाई, phi f x plus g x किसके इक्वल आएगा, phi of f x plus phi of g x. Second, multiplication में भी ये रूल लगना चाहिए भाई, भाई मल्टीप्लाइकेशन में भी ये रूल अप्लाई होना चाहिए। For all fx gx belongs to Rx, ठीक है, ये तो ये हमें रिंग होमोमॉर्फिज्म के लिए ये दो चीजें शो करना पड़ेगा, ठीक है। फाई जो है वो ओवर एडिशन भी अलग-अलग हो जाएगा, ओवर मल्टीप्लाइकेशन भी हो जाएगा, ये शो करना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके लिए दो एलिमेंट ले लो ना भाई, दो एलिमेंट ले लो, देरी किसमें, लेट एफ एक्स लो आप, a naught plus a one x plus a two x square like this belongs to Rx and gx, भाई ये एलिमेंट ले लो b naught plus b one x plus b two x square, भाई ये भी एलिमेंट कहां से ले लिया आपने, आर एक्स से, ठीक है। Then भाई इनका एडिशन, एडिशन करने पर कौन सी पॉलिनोमियल आएगी भाई, एडिशन करने पर देखो a naught plus b naught plus x का कोफिशिएंट क्या आएगा, a one plus b one x, x square का कोफिशिएंट क्या आएगा, a two plus b two x square like this, ठीक है। एंड मल्टीप्लाइकेशन करने पर क्या मिलेगा भाई, मल्टीप्लाइकेशन अगर आप करोगे ध्यान से तो ए नोट बी नोट और एक्स का कोफिशिएंट क्या आएगा भाई, एक्स का कोफिशिएंट आएगा a one b naught plus a naught b one. Similarly x square का कोफिशिएंट क्या आएगा, समझ रहे हो ना, एक्स की पावर क्या है वन, तो यहां पर वो वाली टर्म्स का, यहां पर वो वाली टर्म्स का सम कर देना जिनका इंडेक्स जोड़ने पर वन आ रहा है, जिनका इंडेक्स जोड़ने पर वन आ रहा है। अब एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर में किन, एक्स स्क्वायर वाली ब्रैकेट में किन टर्म्स का सम करना है जिनका इंडेक्स जोड़ने पर टू आ रहा है, तो भाई a naught b two plus a one b one plus a two b naught, ठीक है। अब ये आप खुद सोचना एक्स क्यूब का कोफिशिएंट क्या आएगा, मैं लिख देता हूं बट वीडियो पॉज करके आप खुद सोचना, मैं लिखने जा रहा हूं बट आप खुद सोचो, पहले लिख कर देखो, ठीक है। क्या आएगा भाई सम, इसमें किन टर्म्स का सम आएगा जिनका इंडेक्स का सम क्या आ रहा है, थ्री आ रहा है, थ्री, तो इसमें क्या आ जाएगा a naught b three plus a one b two plus a two b one plus a three b naught like this, ठीक है। तो एडिशन करने पर जो पॉसिबल था हमने लिख दिया, मल्टीप्लिकेशन करने पर जो आएगा वो भी हमने लिख दिया। नाउ Now number one, phi of f x plus g x, भाई ये किसके इक्वल आएगा भाई, कांस्टेंट टर्म के। अब कांस्टेंट टर्म क्या है भाई, f x plus g x की कांस्टेंट टर्म क्या है, इसकी कांस्टेंट टर्म है a naught plus b naught, है ना, and phi f x plus phi g x वो किसके इक्वल आएगा, है ना, वो समझ रहे हो ना, फाई एफ एक्स। अब एफ एक्स क्या है भाई, एफ एक्स है a naught plus a one x plus a two x के, ये पॉलिनोमियल है भाई। तो इसमें ए नोट आ जाएगा कांस्टेंट टर्म, दूसरे में कांस्टेंट टर्म बी नोट है, तो ये तो दोनों क्या आ गए, सेम आ गए भैया जी, सेम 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 नहीं भाई, सेम सेम। तो सभी सेम सेम आने की वजह से हम ये लिख सकते हैं भाई, therefore phi f x plus g x is equal to, है ना, phi of f x plus phi of g x. Second thing, second thing multiplication में, मल्टीप्लाइकेशन में क्या आएगा भाई, कांस्टेंट टर्म। अब मल्टीप्लाइकेशन की वाले की कांस्टेंट टर्म क्या थी, वो थी a naught b naught, check कर लो, कांस्टेंट टर्म थी ए नोट बी नोट, भैया चेक करवा देते हैं, ठीक है। ये देख लो मल्टीप्लाइकेशन में ये क्या थी भाई, कांस्टेंट टर्म, ये क्या थी भैया जी, कांस्टेंट टर्म, ठीक है। एंड अलग अलग मल्टीप्लाई करोगे भाई, ठीक है, ये अलग अलग फाई एफ एक्स और फाई जी एक्स को अलग से मल्टीप्लाई करोगे तो इसकी वैल्यू क्या आएगी भाई, फाई एफ एक्स की वैल्यू क्या है भाई, a naught plus a one x plus a two x के, और जी एक्स की वैल्यू क्या है भाई, b naught plus b one x plus b two x के। अब इसकी वैल्यू क्या आ गई भाई, ए नोट, सेकंड वाले की वैल्यू क्या आएगी, बी नोट। तो भाई देखो ये भी दोनों क्या आए हैं भैया जी, अरे भैया जी सेम टू सेम, अरे है ना, वो दूसरे वाला सेम नहीं भाई, सेम टू सेम वाला है। तो भाई यहां पर क्या देखने को मिल रहा है भाई, phi f x g x, भाई ये किसके इक्वल आ गया, phi of f x phi of g x. That mean, that mean, that mean phi क्या है भाई, भाई रिंग होमोमोर्फिज्म है, ठीक है। अब यहां पर, यहां पर, यहां पर स्टेप थ्री लिखना तो बनता है भाई, स्टेप थ्री लिखो भाई। As we know, as we know by fundamental theorem, भाई फंडामेंटल थ्योरम क्या कहती है भाई ऑफ रिंग होमोमोर्फिज्म की? ये कहती है भी अगर, अगर आपके पास कोई फंक्शन है वो are to are dash क्या है, homomorphism and onto, then R by kernel phi किसके isomorphic होगा, आर डैश के। आर बाय कर्नल फाई किसके isomorphic होगा, आर डैश के। तो क्या रह गया अभी प्रूफ करना, रिमेनिंग टू प्रूफ करना क्या रह गया, हमने होमोमोर्फिज्म तो कर दिया, हमने होमोमोर्फिज्म तो कर दिया, हम अब है ना remaining to prove RTP, RTP क्या है, रिमेनिंग टू प्रूव फाई क्या है भाई, ऑन टू, फाई क्या है भाई, on to, on to show करो। ऑन टू का क्या मतलब भाई, भाई ऑन टू का क्या मतलब है, ऑन टू का मतलब है भाई दोस्ती बड़ी गहरी है, दोस्ती बड़ी गहरी है, दोस्ती बड़ी गहरी है ना। आप यहाँ से एलिमेंट लोगे ए नोट और उसके लिए मतलब समझ रहे हो ना, आपने आधी रात को भी आवाज लगाई, आधी रात को आवाज लगा दी भी भाई बाइक पंचर हो गई जल्दी से आ जा, है भाई बाइक पंचर हो गई जल्दी से आए, तो आधी रात को भी आवाज लगा रहे हो, आर एक्स के, आर एक्स की तरफ आपने आवाज लगाई तो आपको वो बंदा भी मिलेगा, है बंदा भी मिलेगा आर एक्स का। नंबर टू, उस पर फाई लगाने पर, फाई लगाने पर आपको ए नोट मिलेगा। इसको बोलते हैं प्री इमेज मिलना, प्री इमेज मिलना, ठीक है, है ना, प्री इमेज मतलब आपको दोस्त मिल गया। अगर वो दोस्त मिल रहा है आधी रात को आवाज लगाने पर, वो दोस्त मिल रहा है जो आपकी हेल्प करेगा, है जो आपकी हेल्प करेगा, मतलब फंक्शन क्या है, ऑन टू, रिश्ता गहरा है भाई, है दोस्ती गहरी है, मतलब समझ रहे हो ना। प्री इमेज का मतलब क्या है, वो दोस्त मिल जाएगा, और अगर सारी एलिमेंट्स की प्री इमेज मिल रही है, फंक्शन ऑन टू है, दोस्ती गहरी है, है तो आप दोस्ती गहरी प्रूफ करो भाई, दोस्ती गहरी है भाई। तो फाई ऑन टू के लिए क्या है, let a naught belongs to R be any element, a naught belongs to R be any element, ठीक है। Then क्या होगा भाई, then a naught plus zero x plus zero x square plus zero x cube, ये चीज किसको बिलोंग करेगी भाई, ये आर एक्स को बिलोंग करेगी, ठीक है। एंड ये, ये क्या मिल गया हमें, ये आधी रात को आवाज लगाने के पर दोस्त मिल गया, दोस्त मिल गया। एंड इस पर आप फाई फंक्शन लगाओगे भाई फाई फंक्शन लगाओगे तो वैल्यू क्या आएगी भाई, कांस्टेंट टर्म, और इसकी कांस्टेंट टर्म क्या है भाई, ए नोट, है ना, ए नोट चेक कर लो इसकी कांस्टेंट टर्म क्या है, ए नोट। तो अगर आपको आधी रात को भी आवाज लगाने पर वो दोस्त मिल रहा है, मतलब दोस्ती गहरी है, फंक्शन ऑन टू है भाई, फंक्शन ऑन टू, ठीक है। सो देयरफॉर फंक्शन क्या है भाई, फाई क्या है भाई, ऑन टू, फाई क्या है, ऑन टू। अब अगर फाई ऑन टू है सो देयरफॉर हम क्या लगा सकते हैं, बाय फंडामेंटल थ्योरम, अरे होमोमॉर्फिज्म भी है और, अ, ऑन टू भी है, है ना, by fundamental theorem of ring homomorphism, ठीक है, रिंग होमोमॉर्फिज्म क्या होगा भाई, R X by kernel phi, R X by kernel phi किसके isomorphic होगा, आर के होगा। R X by kernel phi किसके isomorphic होगा, आर के होगा, है ना। कितने स्टेप हो गए भाई, तीन हो गए। स्टेप नंबर फोर में, स्टेप नंबर फोर में हम क्लेम करेंगे भाई, क्लेम करेंगे कर्नल फाई क्या है भाई, कर्नल फाई ये आइडल है जो एक्स से जनरेट हो रहा है, is ideal generated by X, ये शो करेंगे भी, है ना। अब ये चेक कर लो, कर देते भी। अब कर्नल फाई में एलिमेंट्स, कर्नल फाई में एलिमेंट्स लेफ्ट सेट के होते हैं, कर्नल फाई में एलिमेंट्स लेफ्ट सेट के होते हैं, लेफ्ट सेट के होते हैं, अरे भाई लेफ्ट सेट के होते हैं कर्नल फाई में एलिमेंट। तो इसमें लेफ्ट सेट कौन था, तभी फाई फंक्शन में देख लो आप, लेफ्ट सेट क्या था भाई, आर एक्स, तो भाई इसके, इसके एलिमेंट्स होंगे, हाँ इसके एलिमेंट्स होंगे, F X belongs to R X, वो वाले पॉलिनोमियल्स होंगी जिन पर फाई लगने पर क्या आएगा भाई, जीरो, है ना, जीरो। अब फाई इसको ये पॉलिनोमियल है, पॉलिनोमियल को कुछ लेट कर लो, A naught plus A one X plus A two X square like this. अब इस पर फाई लगने पर भाई, फाई लगने पर क्या आ रहा है भाई, आ, जीरो आ रहा है, है ना। बट फाई फंक्शन हमने डिफाइन कैसे किया था भाई, फाई फंक्शन डिफाइन कैसे किया था, याद करो, याद करो, याद करो।
भाई फाई फंक्शन डिफाइन कैसे किया था भाई आपने? इसकी, इस, इसमें कांस्टेंट टर्म लिख दी थी, है ना, कांस्टेंट टर्म। तो इसकी कांस्टेंट टर्म क्या है? ए नोट। ए नोट किसके इक्वल आ गया? जीरो के। ए नोट किसके इक्वल आ गया? जीरो के। तो भाई हम, इसका मतलब क्या है, हमने आर एक्स की वो वाली पॉलिनोमियल्स लेनी है जिनकी कांस्टेंट टर्म क्या है, जीरो, है ना। अगर a naught is equal to zero है तो यहाँ पर मैं अगर फिल करूँ तो क्या बचेगा इसमें element a one x plus a two x square, ठीक है, plus a three x cube, ठीक है, ये वाले एलिमेंट बचेंगे, ठीक है भाई, ये वाले एलिमेंट बचेंगे। अब इन, इनमें से x कॉमन आ रहा है, इनमें से x कॉमन आ रहा है, बिल्कुल कॉमन आ रहा है भाई, इनमें से x कॉमन आ रहा है तो भाई निकाल लो, है ना, इनमें से x कॉमन आ रहा है तो भाई निकाल लो। और x कॉमन निकालने के बाद जो पॉलिनोमियल बच रही है वो अभी भी किसको बिलोंग कर रही है, अभी भी किसको बिलोंग कर रही है, वो आर एक्स को बिलोंग कर रही है, है ना। देखो आपने इसको जी एक्स मान लिया ना, ये जो बाकी पॉलिनोमियल बची, अरे भैया जी इसको जी एक्स मान लो, जी एक्स, भाई इसको जी एक्स मान लो, ओके। तो इसमें क्या है, देखो ये डेफिनेशन थी भाई, ये डेफिनेशन थी, अगर यहाँ पर हमने x रख दिया तो ये किसके इक्वल आएगा, ये, ये किसके इक्वल आएगा, इसमें x, समझ रहे हो ना। देखो रिंग, रिंग की बात अलग है, रिंग में जब आप ये लिखते हो ना जनरेटेड बाय ए और है ना जनरेटेड बाय ए, तो इसका मतलब क्या है, इसमें, इसमें ए के मल्टीपल्स है, है ना, और वो भी कम्यूटेटिव रिंग पर लगता है ये। तो ए, ए जनरेटेड बाय ए का क्या मतलब, इसमें ए आर टाइप के एलिमेंट, ए आर टाइप के। अगर एक्स जनरेटेड का क्या मतलब है, इसमें एक्स आर, आर, आर कहां से आता है भैया जी, रिंग से, रिंग से आता है। तो इसमें क्या होगा, साथ में जी एक्स होगा, जी एक्स कहां से आएगा भाई, पॉलिनोमियल रिंग से, ठीक है। बस ये आपने समझना है, पॉलिनोमियल रिंग से आएगा। देखो ये डेफिनेशन है, डेफिनेशन है जनरेटेड बाय ए में किस टाइप के एलिमेंट होंगे, जनरेटेड बाय ए में किस टाइप के एलिमेंट होंगे, ए आर टाइप के। आर कहां से आएगा, रिंग में से आएगा। जनरेटेड बाय एक्स में किस टाइप के एलिमेंट होंगे, एक्स जी एक्स टाइप के। जी एक्स कहां से आएगा, पॉलिनोमियल रिंग से आएगा। तो ये जो सेट बना है इसको हम बोलेंगे ideal generated by X. Wording क्या यूज करनी है आपने, आइडल generated by X, ideal generated by X of R X, of R X, ideal generated by X of R X. So therefore R X by kernel phi किसके isomorphic आया, आर के। सो देयरफॉर कर्नल फाई की क्या वैल्यू आ गई भाई, ये आ गया है ना, ये अभी अभी हमने निकाला है। तो that mean है ना, ये अप्लाई, जैसे अगर मैं यहाँ पर z रख दूं तो z x by ये, ये किसके isomorphic हो जाएगा, ये z के हो जाएगा। और मैं अगर क्यू एक्स रख दूं है ना, तो ये किसके isomorphic हो जाएगा, ये क्यू के हो जाएगा, ठीक है, क्यू के हो जाएगा। और मैं रियल, रियल वाला आर रख दूं, ठीक है, रियल वाला आर रख दूं, तो ये किसके isomorphic हो जाएगा, ये सेट ऑफ रियल नंबर्स के हो जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं अगली एग्जांपल की तरफ, ठीक है, चलते हैं अगली एग्जांपल की तरफ।